Hello all viewers, welcome to my channel Edutainment Focus पर। जैसा कि आप सभी थंबनेल को देख के जानी गए होंगे, आज की हमारी वीडियो है bank v/s post office. जी हाँ, हम लोग बात करने वाले हैं बैंक बेटर है या फिर post office. तो चलिए बात करते हैं आज की वीडियो के बारे में। और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर जिसका नाम है Edutainment Focus Plus, जहाँ पर आप सभी को नॉलेज मिलती है mainly in taxation field, in GST, income tax, TDS, TCS and other various topics also. तो चलिए बात कर लेते हैं कौन सा बेटर है, बैंक या फिर post office. सारी चीज़ों को हम लोग पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सेविंग्स के लिए हम सबसे पहले देखते हैं अपने पैसे को सेव करने के लिए, जमा करने के लिए हम लोग चेक करते हैं कौन सी चीज़ सेफ सिक्योर है और साथ ही साथ हमें कहाँ पर अच्छे रिटर्न्स मिल रहे हैं अपने पैसे को लगाकर। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, मेनली आर डी बनाते हैं, अपनी एफ डीज़ बनाते हैं, सेविंग्स अकाउंट्स होते ही हैं हमारे। तो चलिए बात कर लेते हैं सबसे पहले बैंक के बारे में। मैंने यहाँ पे कुछ पॉइंट्स जो हैं नोट किए हैं, आप इनको अच्छे से देखते रहना, साथ ही साथ मेरे वॉइस को भी सुनते रहिएगा। तो बैंक में देखिए हमें इंश्योरेंस मिलता है, चाहे वो हमारा नेशनल हो या फिर प्राइवेट हो। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं आरबीआई के अंदर आता है, अपने रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंदर, जो कि अपने एक कॉरपोरेशन के अंदर आता है DICGS, जो कि होता है deposit insurance and credit guarantee corporation. और इसके लिए जो है आपका अगर बैंक बंद होता है या फिर कुछ भी घाटा होता है तो ये सारी कॉरपोरेशन जो है, ये जो कॉरपोरेशन है सॉरी, ये क्या करता है, आपको जो भी आपका पैसा है जितना आना चाहिए उतना आपको दे, देने की पूरी कोशिश करते हैं। जैसे कि देखिए ईयरली जो है अगर आपका एक लाख भी है, ठीक है, आपको एक लाख मिलता है, सॉरी आपको एक लाख मिलता है, चाहे आपकी सेविंग्स में पाँच हज़ार क्यों ना हो, अगर बैंक क्लोज़ हो जाता है या फिर आपने कुछ भी चीज़ इस तरीके से की है तो हर चीज़ के लिए जो है बैंक ने इस तरीके से अपनी लिस्ट तैयार की हुई है। उसी तरीके से अब ये चीज़ बढ़कर क्या हो गई है, पाँच लाख हो चुकी है, चाहे आपकी सेविंग्स पाँच हज़ार हो, लेकिन अगर आपकी सेविंग्स में आठ लाख भी है तो भी आपको पाँच लाख ही वो वापस वापसी में देंगे, आपके बाकी के पैसे जो हैं वो लॉस में जाएंगे। ठीक है, ये सारी चीज़ें कब है, अगर बैंक क्लोज़ हो जाती है या फिर काफ़ी बड़ा उनका घाटा हो जाता है, घाटा यानी कि बैंक का घाटा नहीं, यानी मान लीजिए आपका कुछ ज़्यादा लॉस हो गया है, उन्होंने कुछ दावा किया था कि आपको वो पे करेंगे तो वो आपको पे ज़रूर से ज़रूर करेंगे। और ध्यान रखिएगा अगर आपका एक बैंक में नहीं, अगर काफ़ी सारे बैंक में भी आपके अकाउंट हैं तब भी ये चीज़ लागू होती है। ठीक है, तो आप जो है एक से ज़्यादा अकाउंट बनाएं, एक ही में अपना एक ही अकाउंट में जो है बैंक अकाउंट में आप अपने सारा अमाउंट डिपॉजिट ना करें, दो में करिए, ताकि एक में अगर कम भी है तो एक में आपका ज़्यादा हो जाएगा। और ज़्यादा से ज़्यादा रिटर्न्स की बात करें तो बैंक जो है अब कुछ बैंक कम, कुछ ज़्यादा इस तरीके से देते हैं। आप जाके बैंक्स में चेक कर सकते हैं या फिर साइट्स को जाके आप चेक कर सकते हैं बैंक के। Maximum to maximum four to seven या फिर seven point five percent of rates जो हैं वो प्रोवाइड करते हैं। बात करते हैं post office की, तो देखिए post office जो है एकदम बिल्कुल ही सरकारी है, यहाँ पे कुछ भी प्राइवेट वाली बात है ही नहीं, यहाँ पे किसी तरीके का कोई लॉस आएगा ही नहीं। ठीक है, बैंक में अगर कुछ भी कहीं से भी इधर उधर से लॉस आ सकता है, टैक्स वगैरह काट लिया या कुछ, लेकिन जो post office है इसमें ऐसा कुछ भी नहीं होता। अगर आपने सुकन्या समृद्धि योजना बनवाई हुई है अपनी, या फिर आपने अपना एनएससी करवाया हुआ है, सेविंग्स अकाउंट है, एफडी है, किसी तरीके का कोई लॉस नहीं होता है post office में। ये पूरी तरीके से सिक्योर है और इसमें भी आपको इंश्योरेंस कवर मिलता है। और ये हम कह सकते हैं कि post office bank से ज़्यादा सेफ़ है, लेकिन मैंने ये चीज़ आपको बताई post office जो है बैंक से ज़्यादा सेफ़ है, लेकिन इंटरेस्ट जो है post office का कम है। बाकी आप चेक कर सकते हैं आपका कौन सा क्या बैंक अकाउंट है, और साथ ही साथ आप जो है इंटरेस्ट को जो है इंटरेस्ट रेट को आप चेक कर सकते हैं post office के लिए। Indian post G O V dot in पर जाके आप चेक कर सकते हैं, जहाँ पे आपको इंटरेस्ट रेट्स मिल जाएंगे, आप जाके उनको चेक कर सकते हैं post office के लिए। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी, कौन सा बेटर है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, और अगर आपको अच्छी लगे और इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ share कीजिएगा वीडियो को। Thanks for watching and please like share subscribe to my channel. साथ ही साथ आप मेरे चैनल को जाके प्लेलिस्ट पे चेक कर सकते हैं, जहाँ पे आपको income tax, T D S, T C S and accounts से रिलेटेड वीडियोस मिलती रहेगी। और income tax और GST की प्लेलिस्ट मेरी तैयार है, आप जाके देखिएगा। और टीडीएस की वीडियोस मैंने जैसे कि इससे पहले वीडियोस में भी बताए थे, आने वाले हैं, तो प्लीज़ थोड़ा सा काम डाउन होके रहिएगा, वीडियोस आने वाली है। और जिन्होंने भी अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुझे पता लगता है आप लोगों ने में से काफ़ी लोग ऐसे हैं जो मेरे वीडियो को देखते हैं पर सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज़ जाके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे भी काफ़ी मोटिवेशन मिलती है आगे वीडियो बनाने के लिए, मैं भी ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो बना पाऊँगी। Thanks for watching.